जैनीम करोली बाबा जैनीम करोली बाबा जैनीम करोली बाबा आज की इस कथा में महाराजी अपने भक्त के कश्च का निवारन कुछ इस तरह करते हैं श्री प्यारेलाल गुपता जी की पतनी बीमार पड़ गई प्यारेलाल जी की पतनी का सारा गला सूच गया और गले तक फफोले से पड़ गये ना ही उनके दवा अंदर जा सकती थी और ना ही पानी और मुश्किल की बाद तो ये थी कि कि किसी दवा या किसी इंजेक्शन का क कोई असर नहीं हो रहा था प्यारे लाल जी बहुत परिशान हो गए और महराजी का ध्यान करते हुए कैची धाम पहुंचे कैची धाम पहुंचकर उन्होंने महराजी के दर्शन किये और दुखी होके सारी व्यथा महराजी को बता दी अच्छा उसी समय महराजी भक्त द्वा प्यारे लाल जी की सारी वेता सुन रहे थे, सुनते सुनते महराजी ने वो कचोडी प्यारे लाल जी को दे दी, कहा कि लो, जा इसे माई को खिला दे, सब ठीक हो जाएगा। पर प्यारे लाल जी ने महाराजी से कहा महाराज वो तो पानी भी नहीं निकल सकती ये सुनकर महाराजी ने जोर देके कहा जाओ खिला दो सब ठीक हो जाएगा बड़े लाचार होकर गुपता जी उस कचोडी को लेके बरेली वापस आये और अपनी पत्नी को दी और चमतकार की बात ये है कि वो पानी भी नहीं निकल सकती थी लेकिन दीरे दीरे करके पूरी कजोडी खा गई और जैसा महाराजी ने कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ वो दीरे दीरे करके बिल्कुल स्वस्थ हो गई जै नीम करोली बाबा, जै भक्तों के रखवाले, जै मेरे स्वामी, बोलो नीम करोली बाबा की जै